So here Xiaomi ने release कर दिये हैं Android 14 के beta updates MIUI 14.0.0.4 14.0.0.11 and 14.0.0.18 लेकिन यहाँ पे global stable के लिए अभी तक किसी भी device के लिए Android 14 को release नहीं किया गया नहीं उसको beta में release किया गया और नहीं stable में release किया गया तो यहाँ पे stable updates China reason, global reason के लिए release हो चुके है मेरा वर्तब ready हो चुके हैं लेकिन उनको कब तक release किया जाएगा इसके regarding आपको पूरी information देने वाला हूँ इस वाली वीडियो में तो वीडियो को शुरू से लेके लास तक दिखते रहिए चैनल को subscribe अभी से कर लिजिए अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो यहां पर मैंने आप सभी से कहा था कि यहां पर Android 14 के जो beta updates है जो stable build में है वो MIUI 14 पर ready किये जाएंगे ना कि 14.1 पर तो यहां पर Xiaomi 13 को देख करके मैंने यह वाली statement यहां पर post कर दी थी कि यहां पर आपको MIUI 14 परी Android 13 के stable update सब भी reasons में देखने के लिए मिलेंगे चाइना को इंकलूड करके तो यहां पर Xiaomi 13 परो के लिए 14.0.1.0 UMBCCN UMC MIN UMCEU and Xiaomi 12T के लिए 14.0.3.0 ULQ MI XM and ULQ EU XM तो यहां पर इन तीं डिवाइस के लिए तीनों reasons के लिए Android 14 स्टेवल अपडेट रिलीस हो चुके हैं और जब भी आपको Android 14 के भी MIUI डाइलर ग्लोगल डीजन यूरोप रिजन में देखने के लिए नहीं मिला है होफफुली इंडिया रिजन में आपको MIUI डाइलर के साथ Android 14 को इंटोडूस कि आ जा है लेकिन अभी तक इसके रिगार्डिंग कोई भी official statement नहीं जब भी इसके रिगार्डिंग कोई information आएगी मैं long video create कर दूँगा तो यही थी आज की पूरी वीडियो कि यहां पे Xiaomi 13 Xiaomi 13 Pro Xiaomi 12 के लिए तीनों रिजन्स के लिए MIUI 14 एंडवर 14 stable update ready हो चुके हैं लेकिन इनको यहां पे release थोड़ा सा late किया जाने वाला है क्योंकि stable Android 14 आपका 4th October को release किया जाएगा अभी हमारे पास इसां पे approximation एक महीने का वेड़ करना पड़ेगा एक महीने के बाद ही आपको यहां पर Android 14 के stable updates इन तीन डिवाइस में देखने के लिए मिलेंगे जब भी release होंगे इनके रिगार्डिक वीडियो क्रिएट कर दूँगा सिंपली चैनल को सब्स्राइब कर लिजे और जोइन कर कर दूँगा